मोहन भागवत एक कारेक्राम में कह रहे थे कि डॉक्टर बावा सब अंबेरकर और RSS की संस्थापक के भी हेगड़ेवार के शोव बडिराम हेगड़ेवार ये शरीर से अलग-अलग थे लेकिन आत्मा एक ही था पास्चे जन्य की मैगजिन कहती है कि बावा सब अंबेरकर RSS की कैंप में आकर बैठा करते थे और RSS का गुनगान गाते थे विश्व के सभी मेरे साथियों को राज़रत अंबेरकर क्योर से जैभीम नमबुद्धा है दांटोल अंबेरकर के नोवे भाग में आप सभी लोगों का स्वागत है इस भाग को शुरुआत करने से पहले मैं कुछ स्टेटमेंट्स मोहन भागवत की और RSS की पास्चे जन्य की स्टेटमेंट्स आपको बताना चाहता हूँ मोहन भागवत एक कारेक्रम में कह रहे थे कि डॉक्टर बाबासा वंबेरकर और RSS की संस्थापक के भी हेगड़ेवार के जो बड़ीराम हेगड़ेवार ये शरीर से अलग-अलग थे लेकिन आत्मा एक ही था पास्चे जन्य की मैगजिन कहती है कि बाबासा वंबेरकर RSS की कैंप में आकर बैठा करते थे और RSS का गुनगान गाते थे तो चलिए आज RSS के बारे में जानते हैं RSS के बारे में जानना है तो आपको पहले कॉंग्रेस के बारे में जानना होगा कॉंग्रेस की स्तापना हुई 1884 में कॉंग्रेस की स्तापना की चैटर जी, बैनर जी, मुकर जी, एनी बैजन्ट, टिलक, आगरकर, सावरकर इन सभी ब्रहमनों ने मिलके और एक अंग्रेस ने मिलके इस कॉंग्रेस की स्तापना की ये कॉंग्रेस उस समय सिर्फ ब्रामणों का संगठन हुआ करता था, इसलिए इसको भूजनों का फेस देने के लिए सबसे पहले जो तीरा फुले इनको अप्रोच किया गया, इनके पास जाया गया और उनको बिंती की गई कि आप हमारे इस कॉंग्रेस में आईए जो तीरा फुले इनको ने कहा कि आपका ये जो पक्षा है, आपका ये जो संगठन है, ये ब्रामणों का संगठन है और मैं इसमें नहीं आऊंगा इसके बाद छत्रपती शाहु माराज जी को कॉंग्रेस में लाने की बहुत तैयारी इन लोगों ने की कॉंग्रेस के लोग चतरपति शाहु माराज जी को जाकर मिले शाहु माराज ने तो एक ये स्टेट्मेंट दे दिया कि ये कैसी कॉंग्रेस है ये कोई कॉंग्रेस नहीं है ये तो ब्रह्मणों का दल है मैं इसमे नहीं आऊंगा तो यहां से यह जो संगठन था कॉंग्रेस का यह सिर्फ ब्राहमणों के हाथों में था बाबा साभ अंबेडकर जी का राजनेतिक सामाजिक सेक्षनिक पटल पर प्लाटफॉर्म पर उदव हो गया और बाबा साभ ने जैसे मैंने कल के एपिसोड में कहां कि बाबा साभ अंबेडकर जी के वज़े से भारत के समी लोगों को वोड देने का अधिकार प्राप्त हो गया अब जब वोर्ड देने का अधिकार मिला तब कॉंग्रेस नहीं चाहती थी कि भारत के सभी लोगों को वोर्ड देने का अधिकार हो इसक्या ज्वलंत उधारण में तिलक का देना चाहता हूं जब छत्रपती शाहू माराज जी ने 50% 50% आरक्षन जब लागू किया तब तिलक ने सभा लेकर कहा कि तेली तंबली और कुनभटों को संसद में जाके क्या हल चलाना है इनको क्यों चाहिए रिजर्वेशन इनको क्यों संसद में बेजना है इन लोगों का काम है खेतों में हल चलाना, लोगों के जुते पॉलिश करना, लोगों के बागों में काम करना इन लोगों को संसद में नहीं भेजना है और सबसे पहला विरोध की आता कॉंग्रेस के तिलक ने बाबा सहाब ने इस देश के सभी लोगों को वोट का अधिकार दे दिया SC, ST, OBC, Minority, Muslims और सभी लोगों को वोट का अधिकार मिल गया 37% ब्रामन अब ये भारत के लोगों के उपर राज नहीं कर सकता था भारत का ब्रामन इनके उपर राज नहीं कर पाएगा इसलिए 1884 में बनी हुई ये जो कॉंग्रेस थी इसमें से कुछ लोगों को 1920 के बाद बाहार निकाल दिया गया 1920 में ही बाबा सहब अंबेड कर जी ने इस देश को वोट का अधिकार दे दिया था 1920 में वोट का अधिकार मिल गया और 1920 के ही बात कॉंग्रेस में से कुछ लोगों को बहार निकाल दिया गया और 1923 में यही लोग बहार आ गये और इनोंने RSS से पहले एक जनसंग बनाया और उसी का नाम आगे चल कर RSS हो गया हिंदो महासभा और RSS यह सभी विचारधारा के लोग एक हो गए और इनोंने इस देश में हिंदूत्व की लहर हिंदूत्व को बढ़ावा इनोंने शुरू कर दिया अब RSS का कहना है कि बाबा साब और RSS एक ही विचारधारा के है RSS की विचारदारा है कि इस देश को हिंदू रास्ट बनाना वही पर बाबा साब 1935 में लाखों की सबा में कहते है कि मैं हिंदू धर्म में जनम लिया ये मेरे हाथ में नहीं था लेकिन मैं हिंदू मरूंगा नहीं अब RSS की मोहन भागवत को जवाब देना होगा जब बाबा साब इस हिंदू धर्म को ही नस्ट कर रहा चाहते थे वो RSS की हिंदू तवका पुरसकार कैसे कर सकते है दूसरी बात इस देश में जब RSS की स्तापना हुई तब स्वातंत्र से याने आजादी के काल से पाज बार RSS इस देश में बैन थी पाज बार इसको आतंगी संगठन के नाम से जाना गया था और RSS का कहना था कि इस देश को हिंदूराष्टर बनाना है वही पर बाबा साब आपने आठवे Writing and Speeches के volume में लिखते है कि इस देश को अगर कोई हिंदूराष्टर बनाना चाता है तो हर एक भारतियने इसका विरोत करना होगा और जैसे ही यही देश अगर हिंदूराष्टर बनता है यह सबसे खाई में यह देश चला जाएगा इसलिए हमको हिंदूराष्टर इस देश को बनाने से रोखना है दूसरी तरफ मोहन भागवत जी इस देश में राम राज्य लाने की कोशिश करते है राम राज्य लाने के लिए इस देश में काम कर रहा है और वही पर डॉक्टर बाबा साब अमबेड कर अपने तीसरी दूसरी परतिग्या में कहते है कि मैं इस देश में राम को कभी भगवान नहीं मानूंगा और कभी उनकी पूजा नहीं करूंगा अब मुझे बताओ मोहन जी बाबा साब अपके राम को ही इस देश चे तड़िपार कर देते है वो बाबा साब आपका राम राज्य कैसे ला सकते है और कई सारी बात है जहां पर बाबा साब और RSS की विचारदारा एक नहीं हो सकती बलकि मैं आप लोगों को ये बताना चाता हूँ कि RSS की स्तापना ही बाबा साब को रोकने के लिए कर दी गई थी 1920 से ही बाबा साब आपकरजी ने अपनी खुद की एक सेकुरिटी फोर्स बनाई थी अपना सुरक्षा दल बनाया था और उस सुरक्षा दल का नाम था समता सैनिक दल इसके establishment 1927 में हो गई थी लेकिन उससे पहले ही बाबा साब आपकरजी ने इस सुरक्षा दल का निर्मान करना शुरू कर दिया था और इसी सुरक्षा दल को देखते हुए RSS का हेगड़ेवार कहा करता था कि देखो बाबा साब आपकरजी जैसा सुरक्षा दल हमको बनाना है और बाबा साहब के समता से निकदल की ओर ये उंगली दिखा कर कहा करता था कि इस तरह का संगठर हमको तयार करना है बाबा साहब अम्बेडकर जी इस देश में जो क्रांती सामाजी क्रांती ला रहे थे उस क्रांती को रोकने के लिए RSS की स्तापना हुई यहां तक कि बाबा साहब ने जो सविधान इस देश को निर्मान करके दिया दूसरे दिन 26 जनवरी 1950 के दूसरे ही दिन यानि 27 जनवरी को दिल्ली में RSS ने सविधान की प्रतों को जलाया यह आज दो साल पहले नहीं हुआ 2008 में यह गटना नहीं गटित हुई पहली बार यह सबसे पहली बार गटित हुई 1950 में दूसरे ही दिन RSS ने भारत के सविधान को जलाया था आज भी यह RSS United Nations के आतंकी संगठनाओं में एक प्रमुक संगठन है इसलिए मैं आप लोगों को कहना चाहूंगा यह जो मेडिया इनका काम कर रहा है बाबा साब को RSS के प्रो दिखाने का RSS के विचारधारा का दिखाने का काम कर रहे आज ही क्यों कर रहे है मैं आपको इसकी वज़व बताना चाहूंगा इसकी वज़व है इस देश का मुसलिम इस देश के मुस्लिमों के लिए RSS काम कर रही है कि बाबा साब को हिंदूत्व का एक मसिया बताया जाए जब इस देश में CA, NRC, NPR लागू करने की कोशिश की जा रही थी तब इस देश का मुस्लिम रास्तों के उपर उत्रा हाथ में अपने धार्मिक फ्लैक्स को लेकर ज्हेंडे को लेकर नहीं तो इस देश के द्वच को रास्तों के उपर उत्रा और हाथ में डॉक्टर बाबा साब अंबेड करजी की तस्वीर थी जैसे ही ये तस्वीरों सारे मीडिया के उपर, सारे पेपर के उपर गई इस देश में आरेसेस को जलन होने लग गई कि जो मुस्लिम ये मुस्लिम आज बाबा साब के विचारों को फॉलो करने लग गया है बाबा साब के फोटों को लेकर चलने लग गया है और उस दिन से आरेसेस ये कोशिश में लगी है कि मुसल्मानों के हातों से बावा साब अंबेड करजी को हटाया जाए, छीन लिया जाए दूसरे ही दिन C.A.N.R.C. के इस आंदुलन को जब चलाया जा रहा था दूसरे ही दिन हिंदुस्तान टाइम में नंद कुमार नाम का RSS का एजेंट एजेंट को हिंदी में क्या कहता है आप लोग डिशनरी में पूर, ट्रांसलेशन में देख लो यही नंद कुमार यह कह रहा था कि यह मुसल्मान तो बाबा साब की फोटो यूही लेकर घूम रहा है दरसल C.A. का समर्थन तो बाबा साब ही कर रहे थे बाबा साब के ही विचारों पे हम लोगों ने C.A. लागू किया है तो मैं आपको यह भी बता देता हूँ क्या C.A. सही में बाबा साब अंबेटकर जी के विचार की कोई कानून है अगर बाबा साब अंबेटकर जी के विचारों का कानून C.A. होता तो बाबा साब सविधान में, आर्टिकल 14 में ये नहीं लिखते कि इस देश में नियाय देते समय किसी की जाती किसी का धर्म नहीं देखा जाएगा, इस देश में धर्म निरेपिक्षता होगी, किसी की जाती किसी का धर्म देखकर इस देश में कानून नहीं बनाया जाएगा और ये एक ही आर्टिकल इस देश में नहीं पूरे विश्व में ये प्रचलित किया जा रहा है कि इस कानून के होते हुए इस आर्टिकल के होते हुए CAA ये भारत में लागू नहीं हो सकता अब मुझे बताओ मोहन भागवत जी आपके हिंदुरास्ट्र को इस देश में लागू करने की सबसे बड़ी समस्या है डॉक्तर बाबा साब अमबेड कर आज बाबा साब अमबेड कर हमारे सामने जिन्दा नहीं है हमारे सामने जिवित नहीं है लेकिन उनकी किताबों के लाइन आगे लेकर आते हो और चार लाइने चुपा देते हो और इसलिए मैं आप लोगों को देश के लोगों को कहना चाहूंगा इस देश में मोदी और अमिच्छा को रोकने से कुछ नहीं होने वाला इस देश में से अगर किसी को हटाना है तो वो RSSS को हटाना होगा इस इसको हटाने के लिए आप सभी लोग पहल करें यही मैं आज के इस एपिसोड में कहना चाहता हूँ आज आप लोगों ने मुझे सुना उसके लिए आभार जय भीन, जय भारत, जय बुद्ध